दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नॉलेज पंडित पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सामान्य ज्ञान के प्रश्न उत्तर करा रहा हूँ, जो एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और पूछे गए हैं। इसमें मैंने करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस लिए हैं, तो वीडियो में आपको जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। आने वाले एग्जाम्स के लिए आपके लिए रामबाण क्वेश्चंस हो सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, किस देश ने हर प्रकार की क्रिप्टो करेंसी विनिमय को अवैध करार दे दिया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये देश कौन सा है? चीन है, जिसने हर प्रकार की क्रिप्टो करेंसी के विनियमन को अवैध करार घोषित कर दिया है। 24 सितंबर 2021 को हिमालयन फिल्म महोत्सव की मेजबानी कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जिसने की है? तो 24 सितंबर 2021 को हिमालयन फिल्म महोत्सव की मेजबानी जो है ये की है लद्दाख ने। राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2021 के दौरान पंजाब के मुख्यमंत्री कौन चुने गए हैं? तो 2021 में हाल ही में पंजाब के नए मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी चुने गए हैं। डिजिटल करेंसी बिटकॉइन के संस्थापक इनमें से कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डिजिटल करेंसी बिटकॉइन के संस्थापक इनमें से सतोशी नाकामोतो हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन से देश में हवा से सीधा कार्बन और डाइऑक्साइड सोखने वाला सबसे बड़ा संयंत्र शुरू हो चुका है? तो हवा से सीधा कार्बन डाइऑक्साइड सोखने वाला सबसे बड़ा संयंत्र शुरू हो चुका है आइसलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 11 सितंबर 2001 को सेंटर पर हुए आतंकवादी हमले का जिम्मेदार कौन सा आतंकवादी संगठन था? तो यूएन में ये सेंटर पर हुए आतंकवादी हमले का जिम्मेदार जो था, राइट आंसर हो जाएगा अलकायदा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय की आधारशिला किसके द्वारा रखी गई? तो राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना और आधारशिला जो है ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखी गई। तमिलनाडु सरकार ने कौन से महाकवि की पुण्यतिथि को महाकवि दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो तमिलनाडु राज्य सरकार ने जो है महाकवि के रूप में सुब्रमण्यम भारती जी की जयंती को महाकवि दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारत की पहली इमरजेंसी लैंडिंग सुविधा विकसित हुई है? तो राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान राज्य में। भारत का पहला ऐसा राज्य है जिसमें राजस्थान राज्य के राजमार्ग पर पहली इमरजेंसी लैंडिंग सुविधा विकसित हुई है। नांदेड़ जो कि महाराष्ट्र में सिखों के कौन से गुरु की समाधि है? तो नांदेड़ सिखों के गुरु की समाधि गुरु गोविंद सिंह जी की समाधि के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गुप्त वंश के किस शासक ने गुप्त वंश के किस शासक के शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय का विकास हुआ? तो नालंदा विश्वविद्यालय का विकास जो है कुमार गुप्त के शासनकाल में हुआ। सन पंद्रह में चौसा के युद्ध में शेरशाह सूरी ने किस मुगल शासक को पराजित किया था? तो पंद्रह में चौसा के युद्ध में शेरशाह सूरी ने जो है हुमायूं को पराजित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन से स्वाधीनता सेनानी को 50 वर्ष का कारावास दिया गया था? तो 50 वर्ष के कारावास की सजा कारावास की सजा जो है वीर सावरकर जी को दी गई थी।
प्राचीन भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के बाद कौन सी सभ्यता का उदय हुआ था? तो प्राचीन भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के बाद में वैदिक सभ्यता का उदय हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शांति स्थापना के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना हुई थी, वह संगठन कौन सा है? तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में शांति स्थापना के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जो स्थापना हुई थी वह संगठन है ऑप्शन नंबर संयुक्त राष्ट्र संगठन। सिखों के कौन से गुरु को लाहिना के नाम से भी जाना जाता है? तो लाहिना के नाम से श्री गुरु अंगद देव जी को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्यक वंश के किस शासक की राजधानी में प्रथम बौद्ध महासभा हुई थी? तो हर्यक वंश के शासक अजात शत्रु के शासनकाल में बौद्ध सभा की पहली जो है राइट आंसर हो जाएगा, पहली बौद्ध महासभा हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमू ने किसे पराजित किया था? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमू ने विक्रमादित्य को पराजित किया था। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसे हराया था? तो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। अमेरिका आधारित कंसल्टेंट ग्लोबल रेटिंग 2021 में कौन प्रथम स्थान पर रहा? तो ग्लोबल रेटिंग एजेंसी के द्वारा प्राप्त आंकड़ों के अनुसार पहले नंबर पर जो है कौन रहे इनमें से? तो राइट आंसर नरेंद्र मोदी सबसे ज़्यादा चर्चा के विषय रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाराणसी चुनार क्रूज सेवा किस नदी पर आरंभ की गई है? तो वाराणसी चुनार क्रूज सेवा जो गंगा नदी पर आरंभ हुई है। भारत के कौन से आईएएस अधिकारी ने पैरालंपिक 2020 में पदक जीता? तो भारत के आईएएस अधिकारी सुहास यतिराज ने पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी ऑनलाइन कंपनी ने किसान स्टोर की शुरुआत की है? तो किसान स्टोर की शुरुआत अमेजन ने की है। प्लास्टिक समझौता आरंभ करने वाला एशिया का पहला देश कौन है? तो प्लास्टिक समझौता आरंभ करने वाला एशिया का पहला देश भारत है। लद्दाख का राज्य पक्षी कौन है? तो लद्दाख का राज्य पक्षी जो है राइट आंसर हो जाएगा हिम, माफ़ करिएगा, राज्य पशु कौन सा है? तो लद्दाख का राज्य पशु हिम तेंदुआ है, राइट आंसर हो जाएगा। और पक्षी सारस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 2021 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? तो वर्ष 2021 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार फिरदौसी कादरी को प्राप्त हुआ। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने 2021 का कौन सा महीना पोषण माह घोषित किया है? तो केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने 2021 का जो महीना सितंबर है वह पोषण माह बताया है। राष्ट्रीय खेल दिवस किस महान खिलाड़ी की जयंती के अवसर पर मनाते हैं? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं ध्यानचंद जी की जयंती के अवसर पर। स्वास्थ्य संबंधित एप्लीकेशन वाई ब्रेकअप किसके द्वारा लॉन्च हुई है? तो स्वास्थ्य संबंधी एप्लीकेशन वाई ब्रेकअप जो है आयुष मंत्रालय ने लॉन्च की है। भारत के कौन से राजनेता ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाने जाते हैं? तो भारत के राजनेता Dada Bhai Naoroji grand old man के नाम से भी जाने जाते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के सर्वप्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के सर्वप्रथम मुख्य न्यायाधीश हीरालाल जे कानिया जी थे। भारत की राजनीति में कौन से राष्ट्रपति चुनाव निर्विरोध से जीते? तो भारत के राष्ट्रपति चुनाव में निर्विरोध नीलम संजीवा रेड्डी जी जीते थे।
भारत की तीनों सेनाओं का सेनापति कौन होता है? तो भारत की तीनों सेनाओं का सेनापति राष्ट्रपति जी होते हैं। मंत्रिपरिषद के वेतन और भत्ते कौन तय करता है? तो मंत्रिपरिषद के वेतन और भत्ते जो है ये संसद तय करती है। इनमें से कौन संसद का अंग नहीं है? तो राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा मिलकर संसद बनाते, प्रधानमंत्री अंग नहीं है। प्रारंभ में संविधान सभा में कितने सदस्य थे? तो प्रारंभ में 389 संविधान सभा में टोटल सदस्य थे। विजय रूपाणी ने इस्तीफा दिया, उसके बाद गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन चयनित हुए? तो विजय रूपाणी ने इस्तीफा दिया, उसके बाद गुजरात के नए मुख्यमंत्री बने हैं कौन? तो भूपेंद्र पटेल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद में संशोधन का वर्णन किसमें है? तो संविधान के अनुच्छेद में संशोधन 368 में वर्णित हुआ है। संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से 35 तक के बीच किसका उल्लेख है? तो संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक के बीच में जो है ये उल्लेख है मौलिक कर्तव्य का। ई गोपाला एप्लीकेशन का वेब संस्करण किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ई गोपाला ऐप का वेब संस्करण जो है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के द्वारा ये किया गया है विकसित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का पहला स्वदेशी कंप्यूटर सिमुलेटर क्यूसिम किसने विकसित किया है? तो भारत का पहला स्वदेशी कंप्यूटर सिमुलेटर क्यूसिम इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने विकसित किया है। भारत का कौन सा राज्य कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण करने में सबसे पहले नंबर पर रहा? तो राज्य की अगर बात करें तो कोविड नाइन्टीन में हिमाचल प्रदेश नंबर वन पर रहा टीकाकरण करने के मामले में। जीवन बीमा निगम ने एजेंटों की सुविधा के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो जीवन बीमा निगम ने एजेंटों की सुविधा के लिए आनंदा एप्लीकेशन लॉन्च किया है। एनटीपीसी ने सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना, पावर प्लांट परियोजना जो है किस शहर में आरंभ की है? तो एनटीपीसी ने फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना विशाखापट्टनम में शुरू की है। भारत का पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हील चेयर नियो बेल्ट किसने विकसित किया है? तो स्वदेशी मोटर चलित व्हील चेयर नियो बेल्ट जो है आईआईटी संस्थान चेन्नई ने, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई ने विकसित किया है। भारत का पहला स्मॉग टावर किस शहर में स्थापित किया गया? तो भारत का पहला स्मॉग टावर ये दिल्ली में स्थापित हुआ है। उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह जी की मृत्यु कब हुई? तो उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह जी की मृत्यु 21 अगस्त 2021 को हुई। इनमें से कौन सा मिशन प्रदूषण की रोकथाम के लिए महत्वपूर्ण है? तो हाइड्रोजन मिशन, जिसका मोदी जी ने हाल ही में घोषणा करते हुए उद्घाटन करने के लिए बोला है, हाइड्रोजन मिशन प्रदूषण नियंत्रण के लिए महत्वपूर्ण मिशन है। किसी भी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले आकाशीय पिंडों को क्या बोलते हैं? तो किसी भी ग्रह के चारों ओर आकाशीय पिंडों की परिक्रमा करने वाले जो पिंड होते हैं वो क्या होते हैं? उपग्रह होते हैं। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है? तो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु जो है राइट आंसर वालांगू है। न्यूयॉर्क शहर किस नदी के किनारे है? तो न्यूयॉर्क शहर हडसन नदी के किनारे है। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ कौन से महाद्वीप में स्थित है? तो विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ जो है ऑस्ट्रेलिया में है।
तिब्बत से निकलने वाली कौन सी नदी को अरुणाचल प्रदेश में दिहांग बोलते हैं? तो तिब्बत से निकलने वाली ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में दिहांग बोलते हैं। भारत के कौन से राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो भारत का राज्य उत्तर प्रदेश चीनी का कटोरा कहलाता है। इनमें से कौन सी नदी की लंबाई सर्वाधिक है? तो सर्वाधिक लंबाई कावेरी नदी का, माफ़ करिएगा, गोदावरी नदी की है। कौन से महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप कहा जाता है? तो अंटार्कटिका महाद्वीप बर्फ से ढका होने के कारण श्वेत महाद्वीप कहलाता है। भारत का कौन सा राज्य थोरियम भंडार माना जाता है? तो भारत का राज्य जो है ये केरल थोरियम भंडार के रूप से जाना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस सेट पेपर। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।